हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताने वाले हैं जिसके उपयोग करने मात्र से ही आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा गोरी हो जाएगी। आप काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट महसूस करेंगे, यानी कि काफ़ी ज़्यादा अंतर महसूस करेंगे आप अपनी स्किन पर। दोस्तों, काफ़ी सिंपल देसी घरेलू नुस्खा है जो कि घर पे ही तैयार हो जाता है और वो भी बिना पैसे खर्च किए हुए। और मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि आयुर्वेदिक नुस्खे कितने ज़्यादा इफेक्टिव क्यों होते हैं। इफेक्टिव इसलिए होते हैं दोस्तों क्योंकि ये प्राकृतिक तरीके से आपकी स्किन को फ़ायदा पहुंचाते हैं। जबकि कुछ लोग कॉस्मेटिक का इस्तेमाल करते हैं तो कॉस्मेटिक क्या होता है कि कुछ टाइम के लिए तो आपको फ़ायदा देगी, लेकिन कुछ समय के बाद में आपकी स्किन को काला कर देती है, आपकी स्किन को ढीला कर देती है और उस पर झाइयाँ भी पड़ जाती है, क्योंकि उसमें केमिकल से बनी हुई चीज़ें होती हैं जो कि हमारी स्किन को दुष्परिणाम यानी कि फ़ायदा नहीं देती है, नुकसान ज़्यादा पहुँचाती है बाद में। तो इसी तरीके से हम देसी घरेलू नुस्खों के जरिए भी हम अपनी स्किन को काफ़ी ज़्यादा गोरा कर सकते हैं। और इस वीडियो में मैं स्किन को गोरा करने का ही तरीका बता रहा हूँ आपको। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, आपको सबसे पहले थोड़ी सी चीनी ले लेनी है। थोड़ी सी चीनी एक साफ बाउल के अंदर ले लीजिए, जो कि मैंने ऐसा ले लिया है बाउल। और दोस्तों, इसके अंदर फिर मैंने क्या किया है, एक आधा कटा हुआ ये नींबू है, Lemon है। Lemon के अंदर दोस्तों क्या होता है कि साइट्रिक एसिड होता है जो हमारी स्किन को क्लीन करने का काम करता है, हमारी स्किन को टोन करता है। हमारी स्किन में जो ऑयली स्किन होती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि पिंपल्स वगैरह और बैक्टीरिया जमा हो जाते हैं, तो उनको ख़त्म करने का, उनको साफ़ करने का काम करता है Lemon. तो इसलिए मैंने पूरे एक आधे नींबू को निचोड़ लिया, उसका रस ले लिया मैंने इसके बाउल के अंदर। और दोस्तों, इसके बीजों को मैं निकाल के फेंक दूंगा। अब दोस्तों मुझे क्या करना है, मुझे लेना है गुलाब जल। दोस्तों, गुलाब जल के अंदर काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो हमारी स्किन को सॉफ्ट करती है, हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करती है और हमारी स्किन को रिचार्ज एंड टोन करने का काम करती है। जिससे क्या होता है कि हमारी स्किन का जो गंदा जमा मैल होता है और जो हमारी धूल मिट्टी होती है, हमारे जो कण फंसे हुए होते हैं हमारी स्किन के रोम छिद्रों के अंदर, पोर्स के अंदर, उनको साफ़ कर देता है। तो हमें इसकी भी एक चम्मच मात्रा ले लेनी है इस तरीके से। तो दोस्तों, हमने तीनों चीज़ों को प्रॉपर तरीके से एक बाउल के अंदर मिला लिया है। अब हमें किसको करना क्या है, इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। और इसको आप जब तक चलाइए जब तक कि आपकी चीनी ना घुल जाए इसके अंदर प्रॉपर तरीके से। तो आपको इसको प्रॉपर तरीके से चलाते रहिए, चलाते रहिए जब तक, जैसे ही आपकी चीनी घुल जाए तो समझिएगा कि आपका पेस्ट बनके तैयार हो चुका है। और उसके बाद में इसको अप्लाई कैसे करना है मैं वो बता देता हूँ आपको। दोस्तों, सबसे पहली बात इसकी यह है कि इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। इसको कभी भी आप घर पर तैयार कर सकते हैं। आप मूवी देख रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, आप कुछ भी कर रहे हैं, फालतू बैठे हैं, तो इसको प्रॉपर तरीके से बना लीजिए। नुस्खे को कभी भी बना सकते हैं, सुबह शाम दोपहर कभी भी। और इसको कॉटन बॉल की सहायता से इस तरीके से कॉटन बॉल ले करके, रुई ले करके और इसमें इस तरीके से डिप कर कर आपको अपने चेहरे पे अप्लाई करना है। चाहे तो आप अपने हाथों पे, पैरों पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सारी आपकी स्किन जो भी होगी वो आपकी स्किन काफ़ी निखर जाएगी। और आपको इसको इस तरीके से अप्लाई करना है, इस तरीके से, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर नींबू मिलाया है तो हो सकता है कि आपकी स्किन थोड़ा सा जलन करे थोड़ी सी, क्योंकि नींबू के अंदर से प्राकृतिक तत्व मौजूद होते हैं जो हमारी स्किन को क्लीन करते हैं, तो थोड़ी सी आपको जलन महसूस हो सकती है और आपके पिंपल होंगे तो थोड़ी सी जलन तो वहाँ पर भी होगी। तो दोस्तों इस तरीके से आपको 2-4 मिनट तक आपको मसाज करनी है अपने हाथों की, और उसके बाद में ठंडे साफ पानी से, हाँ पहले 10 मिनट तक सूखने के लिए छोड़ दीजिए इसको। 10 मिनट तक सूखने छोड़ेंगे तो उसके जो भी प्राकृतिक तत्व गुण मौजूद होंगे वो आपकी स्किन में समा जाएंगे। और उसके बाद में 10 मिनट के बाद में ठंडे साफ पानी से आप इसको साफ़ कर लीजिए। तो दोस्तों ऐसा करने से आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा गोरी हो जाएगी, जो बैक्टीरियाज होंगे, पिंपल्स होंगे वो ख़त्म हो जाएंगे। तो आपको मेरा ये वीडियो नुस्खा कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।